हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन को लेकर की समीक्षा। राज्य में 21 अप्रैल से मॉडिफाइड लॉकडाउन ग्रामीण एवं औद्योगिक क्षेत्रों में उत्पादन शुरू होगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि 21 अप्रैल से प्रदेश में योजनाबद्ध तरीके से मॉडिफाइड लॉकडाउन लागू किया जाए। उन्होंने राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों एवं औद्योगिक क्षेत्रों में 20 अप्रैल के बाद से औद्योगिक इकाइयों को शुरू करने के निर्देश दिए हैं। इससे प्रदेश में मौजूद प्रवासी मजदूरों को भी रोजगार मिल सकेगा। गहलोत ने बुधवार को मुख्यमंत्री निवास पर लॉकडाउन को लेकर हुई उच्च स्तरीय बैठक में ये निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि शहरी क्षेत्रों में ऐसे उद्योग जहां श्रमिकों के लिए कार्यस्थल पर ही रहने की सुविधा उपलब्ध है, उन्हें भी शुरू किया जाए। हालांकि इनमें बाहर से मजदूरों के आवागमन की अनुमति नहीं होगी। उन्होंने निर्देश दिए कि जिला कलेक्टर को जिला उद्योग केंद्र तथा पुलिस समन्वय स्थापित कर ये सुनिश्चित करे जिससे लॉकडाउन के दौरान उद्योगों के शुरू होने में कोई परेशानी न हो। ऐसी पुख्ता व्यवस्था की जाए जिससे उनमें किसी प्रकार की आवश्यकता होने पर संबंधित अधिकारी से संपर्क कर सके। साथ ही मजदूरों तथा कर्मचारियों के आने जाने के पास की व्यवस्था को सुगम किया जाए। अन्य सरकारी कार्यालय भी खुलेंगे। मुख्यमंत्री ने इसी क्रम में सरकारी कार्यालय को भी चरणबद्ध तरीके से खोलने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि वर्तमान में आवश्यक सेवाओं में आने वाले विभाग पूरी तरह काम कर रहे हैं। इनके साथ ही अन्य कार्यालयों में भी आने वाले समय में काम शुरू किया जाए और इन्हें ग्रुप ए एवं ग्रुप बी के अधिकारियों की उपस्थिति आवश्यकता अनुसार सुनिश्चित की जाए। साथ ही ग्रुप सी एवं ग्रुप डी के एक तिहाई कार्मिकों को सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करते हुए बुलाया जाए। शुरू होंगे सार्वजनिक निर्माण एवं सिंचाई के काम। बैठक में गहलोत ने निर्देश दिए कि ग्रामीण क्षेत्रों में सार्वजनिक निर्माण एवं सिंचाई से संबंधित कार्य शुरू किए जाएं। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग एवं स्वास्थ्य से संबंधित अन्य प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए मनरेगा कार्य में तेजी लाई जाए। इसमें ग्रामीण क्षेत्रों में श्रमिकों के लिए रोजगार के अधिक से अधिक अवसर उपलब्ध हो सकेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में कोरोना संक्रमण के हॉटस्पॉट बन रहे जिन स्थानों पर कर्फ्यू लागू है, वहां कर्फ्यू की सख्ती से पालना की जाए। इन क्षेत्रों में किसी को भी आने जाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। इनमें कर्मचारी भी शामिल हैं। Jagruk TV के लिए जयपुर से अशोक गहलोत की रिपोर्ट।